Hello everyone, welcome to Hiral's Homespun Tales. आज हम बनाएंगे dal fry और jeera rice, जो कि ऑलमोस्ट सबके फेवरेट होते ही हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है 1 कप बासमती राइस। आप कोई भी अपनी पसंद के चावल ले सकते हैं। और इसमें मैं डालूँगी 2 कप्स वाटर और इसे मैं आधे घंटे तक भिगो कर रख दूँगी। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है 2 कप पानी और इसे ढककर आधे घंटे के लिए सोख होने देंगे। तब हम दाल ले लेते हैं। मैंने लिया है 150 ग्राम Tur dal, 100 ग्राम Moong dal and 50 to 60 grams Masoor dal. इन तीनों दालों को हम मिक्स करके मैंने 2-3 बार अच्छे से धो लिया है। अब इसमें मैं लेती हूँ अप्रॉक्सीमेटली 3 कप पानी और इसे भी हम सोक करेंगे तकरीबन 1 घंटे तक। अब आधे घंटे के बाद मैं गैस ऑन कर देती हूँ और ये हमारे चावल अच्छे से सोक हो गए हैं। तो पहले हम हाई फ्लेम पर चावल को पकाएंगे और जैसे ही इसमें बॉयल आना शुरू हो जाए हम गैस की फ्लेम कर देंगे मीडियम और इसे अप्रॉक्सीमेटली 12 टू 15 मिनट्स तक कुक होने देंगे। तब देखिए 15 मिनट्स के बाद चावल एकदम अच्छे से खिले खिले से कुक हो गए हैं और हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है और एकदम अच्छे से ये कुक हो गए हैं। गैस ऑफ करके इसे कवर करके हम साइड पर रख देंगे। तब मैंने प्रेशर कुकर में दाल ट्रांसफ़र कर दी है। इसमें मैं डालूँगी फ्यू ड्रॉप्स ऑफ ऑयल और इसे कवर करके मुझे प्रेशर कुक कर लेना है इसे तकरीबन 2 टू 3 विसल्स आने तक। तो देखिए दाल अच्छे से कुक हो गई है और मैं हल्का सा इन्हें विस्क कर लेती हूँ ताकि तीनों दाल एकदम आपस में अच्छे से ब्लेंड हो जाए और ये एक कंसिस्टेंसी की दाल हो जाए। तो अब इस दाल को मैं एक बोल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। और ये रहे हमारे Ingredients जो हमें चाहिए dal fry बनाने के लिए। तो चलिए dal fry बनाते हैं। तो सबसे पहले एक फ्राइंग पैन को मैंने हीट करने रख दिया है और इसमें मैं डालूँगी 4 टीस्पून घी या तो 2 टेबलस्पून घी ले सकते हैं। और इसमें मैं डालूँगी जीरा। जैसे ही जीरा खिल जाए तब इसमें हम डालेंगे हींग और साथ ही कुछ कड़ी पत्ते।
और ये है जिंजर Garlic और Green chilli जिसे मैंने रफली क्रश कर लिया है और इसका कच्चापन जाने तक हमें इसे कुक करना है। घी में दाल का छौंक लगाया हुआ बहुत टेस्टी लगता है। अब इसमें मैं डालूँगी अनियंस। ऑनियंस को गोल्डन ब्राउन होने तक सौते कर लेने हैं। तो जैसे कि मैं बोल रही थी, घी में टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। dal fry घी में बनी हुई बहुत टेस्टी लगती है। और जैसे ये गोल्डन ब्राउन हो जाए, इसमें हम डालेंगे Tomatoes. Tomatoes को हमें सॉफ्ट और मशी होने तक अच्छे से कुक कर लेने हैं। Tomatoes को मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे और इसे बीच-बीच में चलाते जाएंगे। Tomatoes को जल्दी कुक करने के लिए मैं इसे कवर करके मीडियम फ्लेम पर एक मिनट तक इन्हें पका लूँगी। तो देखिए एक मिनट के बाद Tomatoes कुक हो गए हैं, अच्छे से सॉफ्ट और मशी हो गए हैं और इन्हें मैं हल्का सा इस तरह से मैश कर लूँगी ताकि ये दाल में अच्छे से ब्लेंड हो जाए। तो एकदम हल्का सा बस इतना ही थोड़ा सा मैश करना है हमें। अब इसमें मैंने डाल दिया है हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया जीरा पाउडर। मैंने यहाँ पे लिए कसूरी मेथी, जिसे मैं दोनों हाथों के बीच में इस तरह से क्रश करके डाल दूँगी और स्वादानुसार नमक डाल देंगे। तो अब इन सब मसालों को हम टमाटो ऑनियन के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए अच्छे से ब्लेंड हो गए हैं मसाले Tomatoes के साथ। अब इसमें हम डालेंगे बॉईल की हुई दाल और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये मिक्स करने के बाद मुझे दाल थोड़ी सी थिक लग रही है, तो इसकी कंसिस्टेंसी हम एडजस्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी डालूँगी। थोड़ा सा पानी डाल के आप अपने हिसाब से इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर लीजिए। वैसे तो Tomatoes कुक्ड है और दाल भी अच्छे से बॉईल हो गई है, तो हमें इन दोनों को बस अच्छे से ब्लेंड करना है। तो उसके लिए हम इसे कवर करके एट टू टेन मिनट्स तक सिमर करेंगे।
तो ये मीडियम फ्लेम पर दाल सिमर हो रही है और अप्रॉक्सीमेटली टेन मिनट्स के बाद ये देखिए अच्छे से दाल कुक हो गई है। जितनी ज़्यादा सिमर होगी उतनी ही दाल अच्छी लगेगी। इसमें लास्टली मैं डाल दूँगी lemon juice and give it a nice mix. तो रेडी है हमारी dal fry. अब और एक कढ़ाई में मैंने ले लिया है घी, अराउंड टू टीस्पून घी, और इसमें मैं डालूँगी जीरा। थोड़ा ज़्यादा ही जीरा लेंगे क्योंकि इसमें हमें जीरा का एक प्रिडोमिनेंट फ्लेवर चाहिए। तो जैसे ही जीरा खिल जाए इसमें हम ऐड कर देंगे हमारे कुक किए हुए राइस और इन सबको हल्के हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं इसमें खड़े मसाले नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे सिर्फ जीरा का फ्लेवर एकदम प्रोमिनेंटली चाहिए, तो इसलिए मैं सिर्फ जीरा और घी डाल रही हूँ। तो देखिए अच्छे से मैंने जीरा में मिक्स कर लिए हैं राइस और लास्टली इसमें थोड़ा सा स्वादानुसार नमक डाल देंगे और सॉल्ट को भी अच्छे से इनकॉर्पोरेट कर लेंगे। तो रेडी है हमारे jeera rice और dal fry, जिन्हें मैंने चॉप्ड कोरिएंडर के साथ गार्निश कर लिया है। तो इन्हें मैं सर्व कर देती हूँ। तो देखिए हमने सर्व भी कर दिए हैं और आप इसे रिलिश कर सकते हैं अपने मनपसंद अचार और पापड़ के साथ। For more interesting recipes, subscribe to my channel.